News World India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। Asia Cup भारत पाकिस्तान का मैच एक बार फिर से आज शुरू हो चुका है। हालांकि इसे रिजर्व डे कहा जा रहा है क्योंकि दो तारीख को मैच हुआ, लेकिन दो तारीख को भी कोई नतीजा निकलकर सामने नहीं आया क्योंकि बारिश की वजह से मैच पूरी तरह से धुल गया था। उसके बाद फिर दस तारीख यानी कि रविवार, बीते रविवार को मैच रखा गया। बीते रविवार को भी बारिश की वजह से पूरा मैच धुल गया, जिसकी वजह से देखा जाए तो रिजर्व डे रखा गया था और आज वही रिजर्व डे पर भारत और पाकिस्तान एक बार फिर से इस मैच को आगे बढ़ा रहे हैं। देखिए, अब विराट पर पूरी तरह से जिम्मेदारी है क्योंकि रोहित शर्मा आउट हो चुके हैं, शुभमन गिल भी कल आउट हो चुके थे। चौबीस ओवर में एक सौ सैंतालीस रन भारत ने बनाए थे। ऐसे में न्यूज़ रूम में हम मौजूद हैं, मेरे सहयोगी सुदीप भी मेरे साथ मौजूद है। सुदीप से जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि मैच के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज रखते हैं। सुदीप, मैच को लेकर कितने एक्साइटेड है?
देखिए, मैच लेके तो हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं। कल से लेके आज तक जिस तरीके से मैच रुका, आज भी काम करने में मन नहीं लग रहा है। लगातार वही मन में एक भावना आ रही है कि मैच कब शुरू होगा या मैच कब देखा जाएगा। अब बात करें जिस तरीके से विराट कोहली की, तो विराट कोहली अपने आप में आप उनको देखते होंगे कि जिस तरीके से उनका बल्ला चलता है जब, तो अच्छे अच्छे से खौफ खाते हैं। आप उठाकर देखेंगे जिस तरीके से विराट कोहली लगभग बारह मैचों में उनकी साठ प्लस उनकी एवरेज है पाकिस्तान के खिलाफ, सौ के ऊपर उनका एवरेज है। अगर वहीं अगर राहुल की बात करें तो हो सकता है राहुल काफ़ी दिनों बाद खेल रहे हैं, लेकिन कल जिस तरीके से बैट के साथ जो उनका टच था वो काफ़ी अच्छा नजर आया और वो काफ़ी पारी को संभाल कर खेल रहे थे। वो एक उन्होंने बढ़िया शॉट भी लगाया जो चार रन के लिए बाउंड्री बाहर गई गेंद। फिर आज जब खेल शुरू होता तो अभी इंडिया लगभग एक सौ चौवन पर दो ही विकेट उनके हैं और इंडिया के लिए सबसे जो खुशखबरी खबर ये है कि पाकिस्तान के जिससे बॉलर से जिस सब खौफ खाते थे हारिस रऊफ, आज वो खेल नहीं रहे हैं। आप इस तरीके से समझिए कि जिस तरीके से खेलने का उनका मतलब ये था कि टीम प्लेइंग इलेवन थे वो, लेकिन किसी प्रिकॉशन की वजह से या आप ये कहें कि अपने आप संभालने की वजह से शायद कोई चोट लगी, उसके चलते वो आज मैच में खेल नहीं रहे हैं।
अच्छा, हमेशा से ये रहा है कि रिजर्व डे पर जब जब भारत खेला है, भारत के लिए बहुत अनलकी रहा है। क्या लगता है आज को लेकर?
देखिए, बिल्कुल आपने ये बहुत सही कहा। दो हज़ार उन्नीस में जब न्यूजीलैंड से टीम इंडिया का मुकाबला होता तो शायद अगर उस दिन वो मैच होता तो इंडिया जीत जाती, लेकिन रिजर्व डे से जब हट के वो टीम दूसरे दिन खेलने गई, वहाँ इंडिया को कहीं ना कहीं मात मिली थी। तो आज सब लोग यही सोचेंगे कि इंडिया यहाँ पे जीते, क्योंकि देखिए बारिश अगर फिर आती है, अगर मैच रुकता है तो इंडिया को लगभग जिस जितना इनका रन होगा वो डकवर्थ लुईस के नियम के हिसाब से पाकिस्तान को इतने स्कोर मिलेंगे। अब इंडिया यहाँ चाहेगी अपने गेम को, क्योंकि हमने पहले बताया था कि लगभग ये पूरा गेम पचास ओवर का होगा, ओवर में कोई कटौती नहीं की गई है।
जितना हमने इस मैच को समझने की कोशिश की है, अगर मैच आज भी ड्रॉ होता है तो एक एक अंक दोनों ही टीम को मिलने वाले हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान के लिए तो मजबूती होगी, लेकिन इंडिया को आने वाले दोनों मैच जीतने कंपलसरी हो जाएंगे।
बिल्कुल, देखिए आज एक अंक मिलेगा, एक अंक कल मिलेगा। और लेकिन जो आप ये कह रहे हैं कि मैच ड्रा हो सकता है या मैच रद्द हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं होगा। अब तो खेल शुरू हो चुका है। इंद्रदेव भी काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। कोलंबो में पिछले लगभग आज सुबह से बारिश वहाँ नहीं हुई। खेल थोड़ा लेट से इसलिए शुरू हुआ क्योंकि वो पिच बहुत ज़्यादा गीली हो गई थी और जो आउटफील्ड था वो बहुत ज़्यादा गीला था, तो जो बॉलर थे या जो कोच थे उनके, उन्होंने थोड़ा सा मना कर दिया। फील्ड पूरी तरीके से जब साफ़ हो जाएगी, जब वो बढ़िया हो जाएगी तब हम खेलने उतरेंगे।
जिस तरीके से KL राहुल ने और विराट कोहली ने जो पारी की शुरुआत की है उसमें पूरी उम्मीद हमको है। हाँ, भारत के लिए थोड़ी बुरी खबर ये भी है कि जिस तरीके से इस मैच में श्रेयस अय्यर को मौका नहीं मिला खेलने का, उसका रीज़न ये था कि जब प्रैक्टिस सेशन चल रहा था पाकिस्तान के मैच के लिए, तो जब उनको हाई कैच दिए गए तो उसमें शायद उनको कैच लेने में कुछ दिक्कत हुई पीठ में, जिसकी वजह से उनको बैठा दिया गया।
हमारे पास परफेक्ट प्लेइंग इलेवन है, ये हम कह सकते हैं। तो आज हम ये कह सकते हैं कि भाई भारत जीतना है, जीतना पड़ेगा।
बिल्कुल साफ तौर से कह सकती हैं। आप देखें जिस तरीके से दो तारीख को जब पहला मैच हुआ था भारत पाकिस्तान का, उसमें कितना बेहतरीन फॉर्म में थे ईशान किशन। आप ये भी कह सकती हैं तेईस वर्षीय लड़का, वो छोटा सा कद लड़का बिहार का रहने वाला है, वो खेलता अभी जल्दी में उन्होंने दोहरे शतक भी मारे थे। आपके हार्दिक पांड्या, जिसको कुंफू पांड्या के नाम हम लोग कहते हैं, बेहतरीन ऑलराउंडर है। उनके बाद आपके रविंद्र जडेजा जिस तरीके से अर्धशतक लगने के बाद जो तलवारबाजी अपनी करते हुए दिखते हैं, शार्दुल ठाकुर जिसको हम लोग बोलते हैं लाल ठाकुर, किस तरीके से उन्होंने जाके इंग्लैंड में मैच जिताया था। तो आपके पास काफ़ी सारे इसमें ऑप्शन है। बॉलिंग में आप देख लें जिस तरीके से बूम बूम बुमराह, जब उनकी यॉर्कर जो गेंद पड़ती है मलिंगा के बाद वो खुद को सबसे बड़ा उनको यॉर्कर किंग माना जाता है।
और हम भी यही चाहते हैं कि आज का मैच जो है वो कहीं ना कहीं भारत के नाम रहे, क्योंकि उम्मीदें बहुत ज़्यादा है। बहुत इंतज़ार भी कर लिया, इंद्रदेव ने बहुत इंतज़ार कराया, बारिश पे बारिश और आज धूप खिली हुई है, बहुत अच्छे से मैच शुरू हो चुका है। हमारे धुरंधर जो है वो अब कहीं ना कहीं पाकिस्तान के बॉलर्स के छक्के छुड़ाने के लिए तैयार है। मेरे सहयोगी राहुल भी मेरे साथ मौजूद है, उनसे जानने की कोशिश करूंगी वो कितने एक्साइटेड है मैच को लेकर। राहुल, दो बार ड्रॉ हुआ मैच, आज रिजर्व डे, क्या लगता है?
जी, मैच बहुत ही रोमांचक होने वाला है पाकिस्तान और इंडिया का। और ये जो मैच अभी बारिश की वजह से रुका है, तो मैं चाहता हूँ कि मतलब दुनिया हर लोग हर कोई चाहता है कि मैच इंडिया पाकिस्तान का दोबारा से चालू हो। हर कोई देखना चाहता है इस मैच को, जिससे कि सबके घर में टीवियाँ फूटती हैं, ये सब होता है। तो ये सब चीज़ें।
तो एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है, मैच शुरू हो चुका है। अब पल पल की अपडेट News World India आप तक पहुंचाता रहेगा। बने रहिए News World India के साथ।